हेलो दोस्तों, अगर आप भी भोपाल, राजगढ़, रायसेन, विदिशा, सीहोर, श्योपुर, मुरैना, भिंड, अशोकनगर, गुना, ग्वालियर, दतिया, शिवपुरी, अलीराजपुर, इंदौर, खंडवा, खरगोन, झाबुआ, धार, बुरहानपुर, बड़वानी, कटनी, छिंदवाड़ा, जबलपुर, डिंडोरी, नरसिंहपुर, मंडला, बालाघाट, सिवनी, बैतूल, हरदा, होशंगाबाद, रीवा, सतना, सिंधी, सिंगरौली, छतरपुर, टीकमगढ़, दमोह, पन्ना, सागर, निवाड़ी, अनूपपुर, उमरिया, शहडोल, आगरा, मालवा, उज्जैन, देवास, नीमच, मंदसौर, रतलाम, शाजापुर, इन जिलों में से अगर आप मध्य प्रदेश में कहीं पर भी रहते हैं ना तो इस वीडियो को जो है जल्दी से लाइक कर दीजिए, इस चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में घंटे के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए। फिर दोस्तों नीचे कमेंट करके बताइए कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गाँव या शहर में रहते हैं। जी हाँ दोस्तों, कमेंट करना बहुत ही जरूरी है। अगर आप कमेंट नहीं करोगे तो आप अपने यहाँ की मौसम की जानकारी बिल्कुल भी नहीं जान पाओगे, इसलिए कमेंट करके जरूर बताना कि आप कहाँ पर रहते हैं। तो दोस्तों मौसम विभाग की माने तो मध्य प्रदेश में जो आने वाले चौबीस घंटों में पूरी तरह से मौसम बदलेगा और मध्य प्रदेश में दोस्तों कई जगहों पर रेड अलर्ट भी जारी किया गया है। जी हाँ दोस्तों, भारतीय मौसम विभाग की माने तो पूरे के पूरे मध्य प्रदेश में मौसम बदलने वाला है और साथ में दोस्तों जो है पड़ोसी राज्य राजस्थान में भी भारी बारिश जो है पिछले चौबीस घंटों के दौरान हुई है। अब दोस्तों राजस्थान के साथ साथ जो है मध्य प्रदेश की भी बारी आ गई, क्योंकि मौसम विभाग ने छह जिलों में अति भारी बारिश को लेकर ऑरेंज अलर्ट और नौ जिलों में भारी बारिश को लेकर येलो अलर्ट भी जारी कर दिया। यानी कि दोस्तों पूरे मध्य प्रदेश में मौसम बदलेगा और मध्य प्रदेश में इस महीने में मानसून जो है मध्य प्रदेश में भर के बाकी जिलों में मेहरबान है। और दोस्तों जो है भोपाल में अभी मानसून थोड़ी सी बेरुकी है, लेकिन दोस्तों मध्य प्रदेश से अठारह से बीस जिलों में झमाझम बारिश की झड़ी लगी हुई है। लेकिन भोपाल में दोस्तों जो है पिछले दो महीने के दौरान जो है मानसून का रुख थोड़ा सा कम बदला है। और आपको बता दूँ भोपाल में जितनी बारिश हुई है उतनी बारिश जो है भोपाल में पिछले तीन से चार महीने में भी हो गई थी, क्योंकि दोस्तों भोपाल में जो है इस साल की जो है मानसून स्थिति में ही जो है बारिश देखने को मिली थी, यानी कि मानसून के आगमन से पहले ही छिटपुट बारिश हो गई थी भोपाल में। अब जो इतनी बारिश नहीं हुई है। वहीं आपको बता दोस्तों मौसम विभाग ने जो है छिंदवाड़ा, बालाघाट, बैतूल, हरदा, खंडवा, अलीराजपुर, झाबुआ और धार में कहीं कहीं पर अति भारी बारिश होने की चेतावनी है। मौसम विभाग की माने तो दोस्तों अनूपपुर, डिंडोरी, छतरपुर, सीहोर, राजगढ़, होशंगाबाद, बुरहानपुर, खरगोन, खंडवानी, देवास, आगरा, शिवपुरी, दतिया, मुरैना और श्योपुर कला में भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। यानी कि दोस्तों जो है मध्य प्रदेश में अब भारी बारिश होने वाली है। अगले दो से तीन दिनों के दौरान मध्य प्रदेश का पूरा मौसम बदलने वाला है, गरज चमक के साथ भारी बारिश होगी। और दोस्तों मौसम विभाग की माने तो मध्य प्रदेश में जो है अगले पाँच दिनों तक, एक सप्ताह तक लगभग जो है भारी बारिश होने के संकेत है। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश में जो इस महीने की शुरुआत में बारिश से लेकर मध्य प्रदेश में बारिश थम सी गई है और बीते एक सप्ताह से कुछ जिलों में लगातार बारिश हो रही है, तो कहीं पर रुक रुक कर बारिश का दौर जो है होने के बाद इस सीजन में मानसून का अब जो है पूरा कोटा हो गया है। और दोस्तों बता दें कि मध्य प्रदेश में अब जो छः सौ एक एम एम जो है बारिश जो है हो गई है, मिमी बारिश मतलब, और लेकिन दोस्तों अब तक कम जो है पाँच सौ तिरपन आठ मिमी रहकर रह गिर गया है। वहीं दोस्तों मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में बारिश नहीं होने का असर तापमान पर भी पड़ा है। यहाँ पर दोस्तों अधिकतम तापमान उनतीस पॉइंट एक डिग्री सेल्सियस देखा गया है। वहीं आपको बता दोस्तों मध्य प्रदेश के इंदौर में बीते चौबीस घंटों के दौरान अच्छी बारिश हुई है। यहाँ पर इक्कीस पॉइंट सात मिलीमीटर तक पानी गिरा है और जबलपुर में तीन पॉइंट सात और राजधानी भोपाल में जीरो पॉइंट नौ एम एम और उज्जैन में दो मिलीमीटर बारिश देखी गई है। वहीं दोस्तों काफ़ी ज़्यादा मौसम विभाग की मिली जानकारी के मुताबिक मध्य प्रदेश के छह जिलों में भारी बारिश की चेतावनी जारी करते हुए जबलपुर, दमोह, कटनी, सागर, पन्ना और नरसिंहपुर जिले में भारी बारिश होगी और जिसमें दोस्तों ज़्यादा बारिश जो है मध्य प्रदेश के नौ जिलों में होशंगाबाद, रायसेन, विदिशा, सीहोर, बैतूल, छतरपुर, मंडला और दोस्तों बालाघाट और सिवनी जिले में भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। मध्य प्रदेश में 24 घंटों में भोपाल, रीवा, शहडोल, होशंगाबाद, ग्वालियर और चंबल संभागों के कुछ स्थानों पर भारी बारिश दर्ज की गई है। और मौसम विभाग की माने तो अगले दो से तीन दिनों के दौरान मध्य प्रदेश में भारी बारिश होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश के चार से जिलों में जो सामान्य से ज़्यादा पानी गिर चुका है। ग्वालियर में छत्तीस, सिंगरौली में चालीस, खंडवा में तीस, बड़वानी में सामान्य से चौबीस ज़्यादा बारिश हो चुकी है। और जबकि धार, मंदसौर, शाजापुर, होशंगाबाद और नरसिंहपुर, बालाघाट, सागर, टीकमगढ़, गुना, कटनी और छतरपुर में सामान्य से काफ़ी कम बारिश हुई है। और वहीं दोस्तों इन 10 जिलों में सामान्य से 22 प्रतिशत से लेकर 35 प्रतिशत तक पानी कम गिरा है। शेष जिलों में सामान्य से भारी बारिश हुई है। मौसम विभाग ने सामान्य बारिश की गणना कुल बारिश की जो है बारिश प्रतिशत के अनुसार रहा और इसमें दोस्तों सामान्य से उन्नीस प्रतिशत ज़्यादा और उन्नीस प्रतिशत कम बारिश सामान्य बारिश माना गया है। वहीं दोस्तों आपको बता दूं मध्य प्रदेश के जो है कई जगहों पर उप महानगरों में जो है भारी बारिश होने के संकेत नजर आ रहे हैं और अगले तीन से चार दिनों के दौरान मध्य प्रदेश में झमाझम बारिश होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, भारतीय मौसम विभाग की माने तो मध्य प्रदेश के जो है काफ़ी ज़्यादा जगहों पर अठारह जिलों में जबलपुर, नरसिंहपुर, मंदसौर, नीमच, गुना, छिंदवाड़ा, सिवनी, मंडला, दमोह, सागर, छतरपुर, रायसेन, सीहोर, राजगढ़, होशंगाबाद, आगरा, अशोकनगर, टीकमगढ़ में भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई। और मध्य प्रदेश में पिछले चौबीस घंटों के दौरान पूर्वी मध्य प्रदेश में मानसून सक्रिय तथा पश्चिमी मध्य प्रदेश में मानसून सामान्य रहा। होशंगाबाद, इंदौर, रीवा, शहडोल, सागर एवं जबलपुर संभागों के जिलों में अत्यधिक भारी बारिश और बाकी संभागों के जिलों में कुछ स्थानों पर भारी बारिश रिकॉर्ड की गई है। बालाघाट में पंद्रह, जबेरा में चौदह, पिछोर में ग्यारह, पाटन, जबलपुर, पन्नागढ़ और कट्टीवाड़ी में दस और वारासिवनी में जो है मेहदवानी में शिवपुरी में नौ, भिंड और खानियाधाना, बाबरा और तेंदुखेड़ा में आठ, सेंधवा में सात, अलीराजपुर, कोलारस, कटंगी में छः सेंटीमीटर बारिश दर्ज की गई है। जी हाँ दोस्तों, आने वाले दो से तीन दिनों के दौरान मध्य प्रदेश में यानी कि भारी बारिश के संकेत बने हुए हैं। आपके यहाँ पर दोस्तों अभी मौसम कैसा है कमेंट करके ज़रूर बताना। और मौसम विभाग केंद्र के मुताबिक दोस्तों बताया गया है कि आज सुबह जो है काफ़ी अच्छी जबलपुर में बारिश हुई है, बैतूल में, दमोह में, उमरिया में, रतलाम में, रीवा में, खजुराहो में, मंडला में, नौगांव में, इंदौर में, धार में, सागर में भारी बरसात हुई है। वहीं दोस्तों दक्षिण पूर्वी और उत्तर पश्चिमी जो है काफ़ी ज़्यादा जगहों पर बने चक्रवाती हवाओं का देखते हुए अगले दो से तीन दिनों के दौरान मध्य प्रदेश में पूरी तरह से मौसम बदलता रहेगा। मध्य प्रदेश में बदलते मौसम ने लोगों को गर्मी से निजात दिला दी है। यहाँ पर कई इलाकों में तेज बारिश तो कई क्षेत्रों में रुक रुक कर बारिश हो रही है। मध्य प्रदेश में पिछले चौबीस घंटों में अंदर भोपाल, जबलपुर और ग्वालियर संभाग के जिलों में कई जगहों पर भारी बारिश दर्ज की गई और वहीं मौसम विभाग ने बदलते रुख को लेकर दस जिलों के लिए येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। रीवा, सतना, पन्ना, छतरपुर, दमोह और दोस्तों अलीराजपुर, झाबुआ, धार, दतिया एवं भिंड समेत दस जिलों में भारी बारिश को लेकर रेड अलर्ट जारी किया गया है। और इसी तरह सीधी, उमरिया, डिंडोरी और कटनी, जबलपुर, सागर, टीकमगढ़, हरदा, देवास, मुरैना और श्योपुर जिलों में भारी बारिश हो सकती है। पश्चिमी मध्य प्रदेश से लेकर पूर्वी सीमा तक जो है कम दबाव का क्षेत्र विकसित नहीं होने से उमस और बेचैनी बढ़ी है और यदि जिले में कभी भी कम दबाव का क्षेत्र बनता है तो तेज बारिश भी हो सकती है। लेकिन हवाओं की दिशा बदलने से भारी बारिश वाले जो है बादल दूसरे क्षेत्रों में खिसक चुके हैं और दोस्तों इस सीजन में कुल बारिश बीस पॉइंट तीन इंच हो चुकी है। मौसम विभाग के मुताबिक दोस्तों अगले तीन दिनों तक भारी बारिश के जो संकेत बने हुए और मध्य प्रदेश में अगले तीन दिनों तक भारी बारिश होगी। मध्य प्रदेश के विभिन्न जिलों में जो है भारी बारिश हो सकती है। भारतीय मौसम विभाग की माने तो मध्य प्रदेश में काफ़ी ज़्यादा जिलों में भारी बारिश होने के संकेत नजर आ रहे हैं। मौसम विभाग की माने तो दोस्तों मध्य प्रदेश के जो भोपाल, रीवा, शहडोल, होशंगाबाद, ग्वालियर और चंबल संभागों के क्षेत्रों में भारी बारिश दर्ज की गई है। उमरिया में पंद्रह, डबरा, मेहदवाड़ी में दस, शाहपुरा, सीहोर, तेंदूखेड़ा में आठ, श्यामपुर, ब्यौहारी, राजगढ़ में सात, सीधी और दोस्तों समनापुर, कट्टीवाड़ा में छः, रामनगर और दोस्तों ढीमरखेड़ा, ब्यावर में पाँच सेंटीमीटर बारिश दर्ज की गई है। यानी कि दोस्तों बहुत ही अच्छा मौसम जो अब होने वाला है और मध्य प्रदेश में भारी बारिश के संकेत नजर आ रहे हैं। छिंदवाड़ा में दोस्तों आने वाले 24 घंटों में बारिश होने के अनुमान है। बैतूल, हरदा और साथ में खंडवा, अलीराजपुर, झाबुआ में कहीं कहीं पर अति भारी बारिश की चेतावनी है। मौसम विभाग ने जारी मिली जानकारी के अनुसार अनूपपुर, डिंडोरी, छतरपुर, सीहोर, राजगढ़, होशंगाबाद, बुरहानपुर, खरगोन, खंडवानी, देवास, आगरा, शिवपुरी, दतिया, मुरैना, श्योपुर कला में भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई। यानी कि मध्य प्रदेश में अगले एक सप्ताह तक काफ़ी अच्छा मौसम रहने के संकेत नजर आ रहे हैं। वहीं दोस्तों हैवी रेन होने के संकेत जारी किए गए हैं और मौसम विभाग की माने तो मध्य प्रदेश में अगले एक सप्ताह तक काफ़ी ठंडा सुहावना मौसम रहेगा। राजधानी भोपाल में दोस्तों जो है भले ही भारी बारिश नहीं हुई, लेकिन अगले दो दिनों तक काफ़ी अच्छा मौसम होने के संकेत नजर आ रहे हैं। और दोस्तों लगभग जो है मध्य प्रदेश के कई जिलों में अब गर्मी से पूरी तरह से राहत मिल गई है। जी हाँ दोस्तों, आपके यहाँ पर दोस्तों मध्य प्रदेश में अगर आप रहते हैं तो कम आपके यहाँ पर कैसा मौसम है कमेंट करके जरूर बताना। मैं आपको बता दूं दोस्तों मध्य प्रदेश के कई जिलों में तेज बारिश के कारण जो है पिछले चौबीस घंटों में कई जगहों पर भारी बारिश में जो है पानी भी हो गया है रोड पर, सड़कों पर। जी हाँ दोस्तों, वही दोस्तों अगले तीन से चार दिनों के दौरान मध्य प्रदेश में काफ़ी ज़्यादा जगहों पर जो है भारी बारिश के संकेत हैं और इंदौर में और दमोह में भी, बैतूल में भी भारी बारिश के संकेत नजर आ रहे हैं। यानी कि दोस्तों मध्य प्रदेश की राजधानी से लेकर इंदौर, उज्जैन सभी के सभी जगहों पर जो है मौसम बदलने वाला है। तो ये था पूरे मध्य प्रदेश का मौसम। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब।